मुंबई के BMC election किसी भी राज के विधान सभा चुनावस से कम नहीं होते क्योंकि सारे राजनितिक गलों की इस पे नजर होती है और BMC का बजट इतना होता है कि हिंदुस्तान के कई राज्यों का उतना annual बजट नहीं होता आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि BMC के election कितने महत्व हैं और इस पार इसलिए भी जादा महत्व है कि इस पे लगातार शुसेना और BJP का वर्चस वर रहा था और सबसे महत्व इसलिए है क्योंकि शुसेना जो है BJP से अलग होकर पहली बार लड़ रही है और शुसेना की प्रचार खुद समभाले हुए उदो ठाकरे और उनके बेटे आदित ठाकरे और आज हम आदित ठाकरे की एक पढ़ यात्रा और रोड़ शो कवर कर रहे है जो देखेंगे कि वो किस तरह से अपना रोड़ शो करते हैं क्योंकि इसके बार रैली कर रहे है चुसेना के लिए इसलिए भी बड़ी चुनाओती है क्योंकि बीजेपी के साथ हो राज में तो साथ में है लेकिन बीमसी में पहली दफा अलग लड़ रही है और बाइस फरवरी को होने वाले बीमसी चुनाओ बीजेपी और शोसेना के भविश में किस तरह के तालुकात हो और किस तरह से अपने रोड़ शो करते हैं और रैली करते हैं क्या प्रमुक मुद्धे है पहली दफा आप जो है बीजेपी से अलग होके चुनाओ लड़ रहे है क्या प्रमुक मुद्धे है जो आपको लगता है कि क्यों आपको बीमसी में जिताना चाहिए क्योंकि आप अलड़ी एट्रिक बना चुके है बिल्कुल शिवसेना एक मुंबई का पक्ष है मुंबई में कुछ भी हो अगर ब्लड डोनेशन की बात हो कोई आपतिया है या किसी को रात को भी मदद चाहिए होती है तो भाग के जाने वाले शिवसेन YouTuber होता है अन्य जो पक्ष कियल जो नेता है वो तो बाहर से आते है अन्य शहरों से आते हैं लेकि मुंबई पर उनका प्यार नहीं है मुंबई जानने वाली शहर क्योंकि ये चुना वह बहुत लोकल होते है civic elections और दिन रात जो काम करते हैं वही वो शहरों में जीतते हैं तो मुझे ये तो पुछे पता है कि शिपसेना जीतने वाली है चलिए आपको लगता है शो सेना जीतने वाले पर बीजेपी इस पार आपके साथ नहीं है लगातार पिछले तीन दबाव आपके साथ देखे वो आपको लगता है एक सेट बैक है आप रोगों के लिए बिलकल नहीं क्योंकि हम सक्ते के साथ मैं हम अगर आप हमारी प्रेस गूंसरे देखे सभाय देखे तो हमने जो काम किया है मॉंबए में उसी इपर बात किया है किसी दुसरे को jugar не किया है कई पक्षे हैं जिनको लगता है कि चलो सरकार है दिली में है राज्ये में है तो जीत सकते हैं लेकिन उनको मुंबई को जीतना नहीं निगल जाना है तो ये हम कभी होने नहीं देंगे आदित हम इतने सालों से देख रहे हैं अब आपको पॉलिटिक्स माय सालों हो गए है उदो जी के बाद आपका ही नंबर है पार्टी में और हमने देखा तमाम पॉलिटिकल डिसीजन में आप आगे रहते हैं ऐसा क्या कुछ बिगड़ता चला गया है कि आपस में जो है समझोता नहीं हो पाया गरबंदा नहीं हो पाया देखो शिवसेना में पहली बात तो कोई नंबर नहीं रहते एक नंबर पे बाला सर्फ ठाकरित थे और हमेशा रहेंगे और उनके साथ सारे शिवसेने जो हम शिवसेने के वो जुड़े रहें क्या बिगड़ते आया हैं हमें तो लगता है कि जब जनरेशन बदल गए मैंने पहले जनरेशन भी देखी थी नहीं के साथ अगर भाटचा पीड़ी जैसे पक्षे एलाइनस कर सकती है बढ़े लेखते ये कोई रिष्ता रहा नहीं अभी ये तो सिर्फ कमर्श्यलईजूं हो गया है और Alliance उनको सिर्फ सियासत के लिए चाहिए तो ऐसे पक्ष के साथ हम तो रह नहीं सकते हैं अगर सिर्फ घमंड बढ़ता जाए तो वो घमंड उत्राना जरूरी होता है तो आपको लगता है कि NBA में आप केंदर में साथ हैं राज में साथ हैं उधो जी लगतार कहरें कि नोटी स्पीरिट में चल रहा है मामला तो क्या वाकरी नोटी स्पीरिट में चल रहा है बिल्कल नोटी स्पीरिट जारी है और जल्दी आप देखेंगे उसका नतीजा क्या होता है BMC के नितिज़े आपको क्या लगते हैं जो मेट्रो या विकास की नाम पे मुंबई में 5000 से ज़्यादा पेड़ कात रहे हैं मुंबई बेचना चाहते हैं मुंबई बिल्डरों को बेचना चाहते हैं हम ऐसे पक्ष के साथ कभी भी यूती करेंगे नहीं आगे तो जो नतीजे है आप देखोगे 23 तारीक को जो नतीजे आएंगे उसलिफ सिर्फ सेना के साथ आएंगे बीच में चर्चा चल रही थी कि MNS के साथ भी कुछ बातचीत हुँ थी चोड़ दे तो लगेगा बहतर है उनके बेटे भी पॉलिटिक्स में बहुत जादा एक्टिव हो रहा है आपके कजन जो है क्या लगता है कि बविश में आपके लिए चोनोती बन सकते हैं मैं तो सिर्फ अपने काम पर देखता हूँ अपने साथ जो लोग है उनके साथ काम करना चाहता हूं और मुंबई पर फोकस करना चाहता हूँ आपने तमाम जो है इस्टेडियम बनवा दिये हैं यहाँ पे जिम उपन बनवा दिये हैं अधित और क्या लगता है कि इन सब की कोई जरूरत भी बनिश्पत इसके की पानी भर जाता है जब यहाँ बारिश होती है आप देखते हैं नेशनल टीवी पे भी पानी भर गया है व महाराष्ट में दुशकाल था याने ड्राष्ट था पूरे महाराष्ट में द्राउट था तब ही भी मुंबई को उस द्राउट का फटका लगा नहीं इसका कारण एक ही है BMC नो जो धरन बनाए अपने, जो डैंस बनाए, जो सिस्टेम में वाटर सिस्टेम, तो मुंबई में ड्राउट फील हुआ नहीं अगर उसके आगे जाके देखे जून जुलाए में, तो मुंबई में भारी बरसत हुई है दिल्ली, अंदरबाद, चिन्नी, तीन-तीन दिनों के लिए फ्लाट में भरी हुई थी गुर्गा जिसको मिलेनिम सिटी कहते है, वहाँ भी फ्लाट थे लेकिन मुंबई में 24 सिटम्मर के रात को 114 mm रेन हुआ उतना तो कभी भी होता नहीं है, ये तो क्लाउड बोस है लेकिन अगर उतना बारिश भी हुई, मुंबई में कहीं भी 10 मिनिट के उपर फ्लाटिंग हुआने, इसका कारण एक ही है, जो हमने पंपिंग सेशन बना है बिमसी ने, जैसे ब्रिटानिय आप रेरोड का बंपिंग सेशन है, हिंद माता वगर जो एरियास में चलता है उसकी अगर आप शमता देखो, तो 36,000 लीटर्स पर सेकिंड पानी पेख सकता है समुदर में हमारा शहर तो पानी में भरा हुआ है, तीनों बाजों में समुदर है, अंदर मिठी नदी जैसे अलग-अलग नाले है उस हिसाब से अगर देखो, तो मुंबई पूरी भर जानी चाहिए थी, लेकिन वो भरी नी, इसका कारण एक ही है, जो हमने काम किये तो कुछ काम हम दिखाते है, कुछ काम जमीन के नीचे होते है, वो दिखते नहीं लोगों को, लेकिन काम महसूस होते है मीडिया को कभी-कभी दिखता नहीं, लेकिन लोग तो जानते है आपने इस्टेटियम बनवा दिया, जब यहां लोगों के रहने की जगा नहीं है, तो इतने बड़े इस्टेटियम के क्या ज़रूतिया दित? आपको लगता है कि जिम बनाने की ज़रूतिया यहां इतने ज़्यादा? मुंबई कर को दुनिया में जो सारी चीज़े अच्छी है, उसको लाना ज़रूरी है और वो लाते रहें, लाते रहेंगे. नाइट लाइफ की आपने बात की कि मुंबई में वे विदेशोक तरह नाइट लाइफ हो, लोग बाहर निकलें, तो यह सब विचार किस तरह से आप लेके आतो? नाइट लाइफ की जो बात हुई थी, तब कहीं लोगों के लगा था नाइट लाइफ यानि पब्स और बार्स, यह शायद एक miscommunication campaign किसी लोगों ने शुरुआत की थी, क्रेडिट बहुत मिल गया था सेना को. लेकिन नाइट लाइफ की बात simple थी, मुंबई एक international city है, मुंबई में 24 घंटा जैसे आप प्रेस की लोग है, या हम लोग है, या कहीं अन्य लोग है, जो 24 घंटा काम करते हैं, कभी-कभी रात को अगर खाने की चीज हो, या कहीं कॉफी पीने के लिए जाना हो, कभी चिल क कर झाना हो, तो जगा नहीं है, क्योंकि अभी जो जगाह है, सिर्फ पाइफ सास में, और सरफ रइस लोग जा के खा सकते हैं, लेकिन अगर सामन्य मुंबई करों को जगा चाहिए, तो कहीं भी नहीं है, मुंबई करों का दिन, जैसे अन्य शहेरों में 6 बजे खतम होता है, मुंबई कर दस बज़े खतम होते रात को, तो अगर परीवार के साथ कही जाना हो, कही फिल्म देखनी जानी हो, तो क्यों ना मॉल्स जैसी जगह है, वहां सामाने मुंबई कर जा सकता है, अपनी खरीदी कर सकता है, अपने परिवार के साथ ये दोस्तों के साथ जैसे चिल टाइम बोलते हैं, क्यों ना करें, मुंबई करें को सबसे अच्छी चीज़े कर देनी हो, तो देना जरूरी है आदित आप कभी भी हैं, और गीत भी लिखते हैं, आपका हिंदी का एक एलबम भी आया है, तो इतनी वेस्थ जो है, पॉलिटकल लाइफ में, इन सब चीज़ों के समय निकाल पाते हैं? मेरे गीतों को अगर छोड़के आप सवाल करें, तो मुझे आनन्द होगा, ये सबसे कटिन प्रेशन है, क्योंकि अगर पॉलिटिकल अगर कुछ बात कर रहा है, तो ठीक है, लेकिन गीतों का प्रशन है, तो थोड़ा कटिन हो जाता है आपने हिंदी में लिखा, आपने उसमें लिखा प्रस्तावना में कि आप वाजबेजी से बड़े प्रभावित हैं, और मैंने भी उनकी तो कुछ सुना है, तो क्या आप उन सब चीज़ों के लिए समय निकाल पाते हैं, आप जब से एक्टिक बॉल्टिक्स में आए, निक आप मानते हैं कि ऐसा कुछ होगा, अगर वो आपकी बातों को समझेंगे, क्योंकि समझोता का नहीं हो बात है, तो जाहिए से बात है, दोनों पक्ष में कोई बात नहीं जम पा रही थी, अगर जोरत पड़ी तो क्या आप लोगों के साथ जा सकते हैं, मुंबई ये समझोत आपके पुराने में तरका भी था, इसलिए मैं करें, बिल्कुल, लेकिन जो भगवा है, उसमें कोई दूसरे रंग नहीं है, सिर्फ भगवा है और ये मुंबई करों का भगवा है, अच्छा ये जो पांचों प्रदेश में चुना हो रहे हैं, आपको क्या लगता है, किस उतर प्रदेश में, पंजाब में, शिर्फ से लड़री है, बारी मतों से उनको हमारे जो उमिदवार है, उनको मत आएंगे, और एक परिवर्तन जो है देश में, अलग लहर, जो रीजिनल पार्टी का फ्रंट है, वो आने वाला है आगे, तो ये तो मैं इतना को कह सकता हू क्योंकि अभी वो राजनीती का समय गया, जब लोग कुछ भी आके फेक सकते थे नेता, और लोग उस पे भरोसा करते, अभी उल्लू बनावी नहीं चलेगा तो माना जाए कि आदित का विजन इतना बड़ा है, जो अभी तक बाला साब महारास्टा से बाहर ने निकले हैं, आदित ने उत्तर परदेश में, बिहार में हर जगे अपने उमिद्वार खड़े की हैं, गोवा में भी, गोवा में आप काफी खासे एक्टिव नजर आएं तो आप उमिद्व कर रहे हैं कि अब आप महारास्टा से बाहर भी निकलेंगे और नेशनल पॉलिटिक्स में भी उतनी जोड़ जोड़ से आएंगे बिलकुल मुझे लगते शिफसेना एक ही रीजनल पार्टी अभी है बाला साब के विजन के हिसाब से जो जिनका आवाज पूरे देश पे इंपाक्ट करता है कश्मीर से लेके कंग्या कुमारे तो क्यों न हम भार अपनी उमिद्वार खड़े करें और जहां अगर शिफसेना को फॉलोइंग है तो उन लोगों को नयाई तो देना चाहिए क्योंकि अगर ऐसे हुआ है अभी तक कि हम कभी भी बाहर उमिद्वार नहीं दे पाए अभी मिल रहे हैं आगे आ आ रहे हैं ल प्रचार करने वाला हो उत्तर प्रदेश में कहां कहां जाएंगे अभी अभी जैसे नेक्स फेस है अभी इस फेस में तो अगले फेस में बदाईयू में हमारे उमिद्वार है मुरादाबाद में काफी इंपॉर्टन है लेकिन आगे के फेस में भी काफी उमिद्वार है त पूरी उमीद है कि 23 सारी को जो नतीज आएंगे वो पूरी तरह से शिवसेना के पक्ष में होंगे। यानि सीधे तोर पर BJP से खुली लाम ले रखी है शिवसेना ने। लेकिन काफी हद तक चीजे इस बात पर निरभर करेंगी कि BMC के इलेक्षन में नतीजे क्या आतें। कहीं ऐसा ना हो कि विदान सबाचुनों में भी अलग अलग लड़ेतें और अंट में फिर साथ में आकर सरकार में शामिल होना पड़ा कहीं BMC में भी ऐसा ही ना हो। कैमराबन प्रदीप सिंग के साथ प्रकाश पांडे, इंडिया न्यूज, मुंबई